साथियों, आज हम बात करेंगे ब्रिटिश लोक सेवा और लोक सेवकों का अर्थ, विकास और वर्गीकरण। अर्थात ब्रिटेन में जो लोक सेवा है, इसका विकास किन चरणों से हुआ है, लोक सेवकों का क्या अर्थ है और वर्तमान समय में लोक सेवा का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। आज हम तीन बातों पर चर्चा करेंगे जो कि प्रत्येक प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा में किसी न किसी रूप में अवश्य ही पूछा जाता है। इसी के साथ में स्नातक स्तर के विद्यार्थियों से भी इसके संबंध में प्रश्न अवश्य ही पूछा जाता है। तो सर्वप्रथम मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, प्रतिदिन जो हम एक लेक्चर हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते हैं, इसकी जानकारी आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. ध्यान दें, ब्रिटिश लोक सेवा एवं लोक सेवकों का अर्थ, विकास और वर्गीकरण, तीन बातों पर चर्चा करेंगे आज हम। ध्यान दें डियर स्टूडेंट्स, राज्य की इच्छा की अभिव्यक्ति सरकार में होती है। क्लियर? सरकार के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। व्यवस्थापिका कानून बनाती है, कार्यपालिका उनकी क्रियान्विति करती है, कानूनों की क्रियान्विति करती है और न्यायपालिका न्यायिक निर्णय लेती है। मतलब न्यायपालिका ये देखती है कि वास्तविक रूप में जो कानून बनाए जा रहे हैं वो संविधान के अनुसार हैं या नहीं, और इसी के साथ में जो कार्यपालिका है कानूनों की क्रियान्विति ठीक से कर रही है या नहीं। ये अलग बात है कि ब्रिटेन में न्यायपालिका को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति नहीं दी गई है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा, अब कार्यपालिका के ब्रिटेन में मुख्यतः दो प्रकार हैं, राजनीतिक कार्यपालिका, गैर राजनीतिक कार्यपालिका। राजनीतिक कार्यपालिका को अस्थायी कार्यपालिका भी कहा जाता है और गैर राजनीतिक कार्यपालिका को स्थायी कार्यपालिका भी कहा जाता है। ब्रिटेन की जो राजनीतिक कार्यपालिका है, मतलब मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल के संदर्भ में मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दी हैं, आप हमारी प्लेलिस्ट में देखिएगा। मतलब जो मंत्रीगण हैं, हैं, मंत्रिमंडल है, मंत्री परिषद है, ये कौन सी कार्यपालिका है? राजनीतिक कार्यपालिका है। हम्म, आज हम किसकी चर्चा कर रहे हैं? गैर राजनीतिक कार्यपालिका की, जिसको कि स्थायी कार्यपालिका भी कहा जाता है। वास्तविक रूप में ब्रिटेन में कार्यपालिका कितने प्रकार हो गए? दो प्रकार, राजनीतिक कार्यपालिका, गैर राजनीतिक कार्यपालिका। राजनीतिक कार्यपालिका में मंत्रीगण आते हैं, मतलब मंत्रिमंडल, मंत्री परिषद आता है, और गैर राजनीतिक कार्यपालिका में कौन आते हैं? जो स्थायी सरकारी कर्मचारी होते हैं, हम्म, जिनको कि लोक सेवक कहा जाता है। वास्तविक रूप में जो लोक सेवा के सदस्य होते हैं उन सदस्यों को लोक सेवक कहा जाता है। और लोक सेवक जिस प्रणाली से, जिस प्रणाली से प्रशासन का संचालन करते हैं उसे नौकरशाही कहा जाता है। यस, तो ये बात क्लियर हो गई। आज हम किसकी बात करेंगे? ब्रिटेन की गैर राजनीतिक कार्यपालिका। मतलब जो लोक सेवक होते हैं, हैं, वास्तविक रूप में वो किस में आते हैं? गैर राजनीतिक कार्यपालिका में आते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये बात समझनी है कि वास्तव में जो लोक सेवा के सदस्य होते हैं वो लोक सेवक कहलाते हैं, और लोक सेवक प्रशासन का संचालन जिस पद्धति से, जिस व्यवस्था से करते हैं उसे नौकरशाही कहा जाता है। वास्तव में यदि हम सामान्य से रूप में देखें तो ब्रिटेन में कार्यपालिका मुख्यतः दो प्रकार की बात मैंने आपको समझा दी है। इसी के साथ में ब्रिटेन की जो राज्य सेवाएं हैं वो दो प्रकार की होती हैं, सैनिक और असैनिक। मैं आपकी पृष्ठभूमि तैयार कर रहा हूँ, उसके बाद में एक एक बात लेंगे हम, सैनिक और असैनिक। देखो वास्तव में जो असैनिक सेवा है, हम्म, भाई सैनिक सेवा में जैसे आर्मी वगैरह आ जाती है, है, पुलिस वगैरह आती है, लेकिन जो असैनिक सेवा है, असैनिक सेवा वास्तव में ब्रिटेन में जो ये राजनीतिक कार्यपालिका है और गैर राजनीतिक कार्यपालिका है, हैं, राजनीतिक कार्यपालिका जिसको अस्थायी कार्यपालिका वह कहा जाता है। कौन है ये? मंत्रीगण है, मतलब मंत्रिमंडल, मंत्री परिषद है ये। और गैर राजनीतिक कार्यपालिका जो कि स्थायी है, इसमें वास्तविक रूप में स्थायी सरकारी कर्मचारी आते हैं, और ये दोनों मिलकर के ही असैनिक सेवा, नागरिक सेवा का निर्माण करते हैं। तो आज हम किसकी चर्चा करेंगे? इस असैनिक सेवा की चर्चा करेंगे, हैं, जिसे कि वास्तविक रूप में जब व्यवहारिक रूप में देखा जाता है तो इसे नौकरशाही कहा जाता है। वैसे नौकरशाही शब्द का प्रयोग जो सरकारी कर्मचारी होते हैं वो उत्तरदायित्वपूर्ण तरीके से अपने कार्य का संचालन ना करें, मतलब इनके द्वारा रिश्वत ली जाए, समय पर कार्य नहीं किया जाए, तो ऐसे कर्मचारी जो होते हैं इनको नौकरशाही कहा जाता है। लेकिन ये गलत अर्थ है इसका। वास्तविक रूप में नौकरशाही का वर्तमान समय में जो ब्रिटेन में अर्थ लिया जाता है वह लिया जाता है जो ये गैर राजनीतिक कार्यपालिका है, इसे ही नौकरशाही कहा जाता है। मतलब जो ये सिविल सेवक होते हैं, जो लोक सेवक होते हैं, हैं, उनको ही नौकरशाही कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब क्रमबद्ध रूप में एक एक बात लेंगे हम। देखो सबसे पहले बहुत महत्वपूर्ण व्याख्यान से मुनरो के शब्दों में देखेंगे हम, ये एग्जाम पूछ लिया जाता है। मुनरो क्या कह रहे हैं कि मंत्रीगण, प्रशासन को लोकतांत्रिक तत्व देता है। देखो मैंने आपको बताया था ना, कार्यपालिका के ब्रिटेन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? राजनीतिक कार्यपालिका और गैर राजनीतिक कार्यपालिका। समझे, राजनीतिक कार्यपालिका मीन्स मंत्रीगण, मंत्रिमंडल, मंत्रिपरिषद। हम्म, गैर राजनीतिक कार्यपालिका मीन्स जो स्थायी सरकारी कर्मचारी हैं, जिनको कि लोक सेवक कहा जाता है, मतलब लोक सेवा के जो सदस्य होते हैं वही वास्तविक रूप में गैर राजनीतिक कार्यपालिका कहलाती है। ठीक है भाई, अब देखिए मंत्रीगण प्रशासन को लोकतांत्रिक तत्व देता है, मतलब जो ये राजनीतिक कार्यपालिका है, और लोक सेवक नौकरशाही तत्व देता है, मतलब ये जो गैर राजनीतिक कार्यपालिका है वो क्या देती है, नौकरशाही तत्व देता है, और दोनों ही आवश्यक हैं। मतलब वास्तविक रूप में एक तरफ लोकतांत्रिक तत्व और दूसरी तरफ नौकरशाही तत्व, ये दोनों ही आवश्यक हैं। एक शासन को लोकप्रिय बनाने के लिए और दूसरा इसे कुशल बनाने के लिए। तो शासन को लोकप्रिय कौन बनाएगा? ये राजनीतिक कार्यपालिका बनाएगी। और कुशल बनाने के लिए कौन है? ये गैर राजनीतिक कार्यपालिका इसको कुशल बनाएगी। अच्छा, अच्छी सरकार की पहचान यही है कि वह लोकतंत्र व कुशलता का मिश्रण प्रदान करे। देखो कितनी महत्वपूर्ण बात है, मतलब मुनरो कह रहे हैं कि ये बात सत्य है भाई, मंत्रीगण प्रशासन को लोकतांत्रिक तत्व देता है, मतलब राजनीतिक कार्यपालिका भी जरूरी है, है मंत्रीगण। और लोक सेवक, लोक सेवक मतलब गैर राजनीतिक कार्यपालिका, स्थायी सरकारी कर्मचारी, स्थायी सरकारी कर्मचारी, लोक सेवक, लोक सेवा के सदस्य, समझ गए आप तो। तो एक शासन को लोकप्रिय बनाने के लिए और दूसरा इसे कुशल बनाने के लिए है। मतलब वास्तविक रूप में कहने का अभिप्राय ये है कि अच्छी सरकार की पहचान ये है कि इसमें लोकतंत्र और कुशलता का मिश्रण हो। तो लोकतंत्र का जो तत्व होगा वो तो कहाँ से आएगा? राजनीतिक कार्यपालिका से आएगा। क्यों? क्योंकि ये मंत्रीगण है, तो मंत्रीगण जनता के सामने जाएंगे मत लेने के लिए, तो बताएंगे जनता को भी हमें यदि आप मत देंगे, हैं, हमारे विजय कर देंगे तो हम इस प्रकार की नीतियां बनाएंगे। तो वास्तविक रूप में लोकतंत्र का तत्व कहाँ से आएगा? राजनीतिक कार्यपालिका से, मंत्रीगण जो होते हैं, मंत्रिमंडल है। और कुशलता का तत्व कहाँ से आएगा? ये आएगा गैर राजनीतिक कार्यपालिका से, है, जिसको स्थायी कार्यपालिका भी कहा जाता है, है, जिनको लोक सेवक भी कहा जाता है। तो वास्तव में मुनरो का कहना है कि भाई अच्छी सरकार की पहचान यही है कि वह लोकतंत्र और कुशलता का मिश्रण प्रदान करे, मतलब लोकतंत्र का तत्व भी हो और कुशलता का तत्व भी हो। अब लोकतंत्र का तत्व राजनीतिक कार्यपालिका से आएगा और कुशलता का तत्व गैर राजनीतिक कार्यपालिका से आएगा। फिर से कह रहा हूं, राजनीतिक कार्यपालिका मतलब मंत्रिमंडल, मंत्रीगण, और गैर राजनीतिक कार्यपालिका मतलब स्थायी सरकारी कर्मचारी है, लोक सेवक, जिसे कि नौकरशाही भी कहा जाता है। यस, जिसे नौकरशाही भी कहा जाता है। वैसे नौकरशाही का तात्पर्य सामान्य से रूप में गलत लिया जाता है कि भाई ये वास्तविक रूप में प्रशासन का संचालन गलत तरीके से करते हैं, मतलब उत्तरदायित्वपूर्ण तरीके से ये प्रशासन का संचालन नहीं करते हैं। प्रशासन में जो गतिविधियाँ होती हैं, जो कार्य होते हैं, उनमें विलंब किया जाता है। लेकिन इसका भावार्थ यथार्थ में ये नहीं है। यथार्थ में नौकरशाही जो ये गैर राजनीतिक कार्यपालिका है, जो ये स्थायी सरकारी कर्मचारी, इनको ही नौकरशाही कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो ब्रिटेन में मुख्यतः कार्यपालिका कितने प्रकार की होगी? दो प्रकार की, राजनीतिक कार्यपालिका और गैर राजनीतिक कार्यपालिका। राजनीतिक कार्यपालिका में कौन आएंगे? मंत्रिमंडल, मंत्रीगण। हम्म, तो राजनीतिक कार्यपालिका की चर्चा मैंने पिछली वीडियो में कर दी है, हम्म, जिसके अंतर्गत मंत्रिमंडल, मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री सब कुछ मैंने समझा दिया है। और आज हम किसकी चर्चा करें? गैर राजनीतिक कार्यपालिका, मतलब जो लोक सेवक होते हैं, सिविल सर्वे, सिविल सर्वेंट्स होते हैं, विशेषकर जिसको कि नौकरशाह की संज्ञा दी जाती है। अब ध्यान दें, ये व्याख्यान हो गया क्लियर। अब इसको हमने तीन टुकड़ों में विभाजित किया, लोक सेवा में लोक सेवकों का अर्थ, लोक सेवा का विकास और तीसरा है लोक सेवकों का वर्गीकरण। भाई इन तीनों को तरीके से समझना है, निश्चित रूप में एग्जाम प्रश्न पूछा जाता है इसके बारे में। देखिएगा नंबर एक, लोक सेवा एवं लोक सेवकों का अर्थ। तो इसका सामान्य अर्थ मैं बता देता हूँ। देखो भाई, जो लोक सेवा होती है ना, हम्म, सिविल सर्विस, तो लोक सेवा के जो सदस्य होते हैं उनको लोक सेवक कहा जाता है, समझ रहे हैं ना। और ये जो लोक सेवक होते हैं, जिस प्रणाली से, जिस पद्धति से, जिस व्यवस्था से, सिस्टम से प्रशासन का संचालन करते हैं, वो नौकरशाही है, समझ रहे हैं। अब देखो आप इसको स्पष्ट करें, यहां मैंने फर्स्ट में लिखा ब्रिटेन की कार्यपालिका के दो मुख्य भाग होते हैं, दो भागों में बांटा जाता है कार्यपालिका को। हम्म, और केवल ब्रिटेन में नहीं, भारत में भी देख सकते हैं आप, कार्यपालिका के दो ही पार्ट हैं। हम्म, राजनीतिक कार्यपालिका हमारा मंत्रिमंडल है, है, और गैर राजनीतिक कार्यपालिका हमारे जो स्थायी सरकारी कर्मचारी हैं, हम्म, जिसके अंतर्गत आप जैसे केंद्रीय स्तर की बात करते हैं तो भारतीय प्रशासनिक सेवा के सदस्य हैं, हैं, वो सब इसके अंतर्गत आ जाते हैं। स्टेट लेवल की बात आती है, राजस्थान की बात करें तो राजस्थान लोक सेवा आयोग जिन व्यक्तियों को चुन करके भेजती है, हम्म, राजस्थान प्रशासनिक अधिकारी जो होते हैं वो इसके अंतर्गत आ जाते हैं। इनको स्थायी इसलिए कहा जाता है कि भाई एक बार सेवा में आने के बाद में ये जो भी जिस भी देश में जो आयु निर्धारित की गई है उस तक वो अपने पद पर बने रहते हैं। जबकि राजनीतिक कार्यपालिका अस्थायी इसलिए है कि ठीक है पाँच वर्ष तक ये पद पर बने रहेंगे, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है, त्याग पत्र देना पड़ेगा, और पाँच वर्ष बाद में कोई जरूरी नहीं है कि जनता इनको चुन करके भेज दे, तो इसलिए ये अस्थायी है और ये स्थायी है, ध्यान रखना है। अगली बात, ब्रिटेन की राज्य सेवा दो प्रकार की है। मतलब ब्रिटेन में वास्तविक रूप में जो राज्य की सेवाएं होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, सैनिक और असैनिक सेवा। ठीक है, असैनिक सेवा वास्तविक रूप में जो राजनीतिक कार्यपालिका और गैर राजनीतिक कार्यपालिका है, इन दोनों के निर्माण से असैनिक सेवा का निर्माण होता है। आगे बढ़े, एक विद्वान है मैकिनटोश, नोट कीजिएगा, मैकिनटोश क्या कह रहे हैं कि जिस तरह सरकार, जिस तरह सरकार संसद नामक संस्था के माध्यम से राजनीतिक क्षेत्र में कार्य करती है, वैसे ही वह प्रशासनिक क्षेत्र में लोक सेवकों के माध्यम से कार्य करती है। कितनी महत्वपूर्ण बात है, इसमें यही दोनों बातें आई हैं, राजनीतिक कार्यपालिका और गैर राजनीतिक कार्यपालिका। है भाई, वास्तव में कार्यपालिका कानूनों की क्रियान्विति करती है। कैसे करेगी? राजनीतिक कार्यपालिका के नियंत्रण में गैर राजनीतिक कार्यपालिका कानूनों को क्रियान्वित करती है। मतलब प्रत्येक विभाग का जो अध्यक्ष होता है वो मंत्री होता है, तो मंत्री, मंत्रिमंडल, मंत्रीगण राजनीतिक कार्यपालिका में आ गए, और इसके बाद में जिस विभाग का जो अध्यक्ष होता है वो मंत्री होता है, तो वो तो राजनीतिक कार्यपालिका होगी, लेकिन उस मंत्री के अधीन पूरा विभाग काम करेगा। तो वास्तविक रूप में जो कानून है उनकी क्रियान्विति कौन कर रहा है? गैर राजनीतिक कार्यपालिका, स्थायी सरकारी कर्मचारी। देखो, जिस तरह सरकार संसद नामक संस्था के माध्यम से राजनीतिक क्षेत्र में कार्य करती है, राजनीतिक क्षेत्र में कार्य करती है, हैं, वैसे ही वह प्रशासनिक क्षेत्र में लोक सेवा के माध्यम से कार्य करती है। मतलब राजनीतिक क्षेत्र में वास्तविक रूप में जो ये कार्य करती है सरकार संसद के माध्यम से करती है, और प्रशासनिक क्षेत्र में लोक सेवा के माध्यम से ये अपने कार्य संचालित करती है सरकार, और ये दोनों ही जरूरी है। इसलिए यहाँ फर्स्ट में मैंने बताया था कि लोकतंत्र व कुशलता का अच्छी सरकार में मिश्रण होना जरूरी है। तो ये एक प्रकार से मिश्रण ही की बात की जा रही है। आगे बढ़ते हैं, फाइनर कह रहे हैं कि लोक सेवा अधिकारियों का, लोक सेवा अधिकारियों का एक व्यावसायिक समूह है जो स्थायी है, वैतनिक है और कार्यकुशल। ठीक है, फिर से फाइनर मतलब लोक सेवा का अर्थ बताते हुए कह रहे हैं कि लोक सेवा अधिकारियों का एक व्यावसायिक समूह है जो स्थायी है, वैतनिक है, वेतन मिलता है और कार्य कुशल है। कुशल तो ये होंगे ही होंगे। हम्म, भाई लोकतंत्र का तत्व तो राजनीतिक कार्यपालिका से आएगा और कुशलता का तत्व किससे आएगा? नौकरशाही से आएगा, है, गैर राजनीतिक कार्यपालिका से आएगा या असैनिक सेवा से आएगा। तो यहाँ पर फाइनर जो है लोक सेवा का अर्थ बता रहे हैं, नोट कीजिएगा। इसके बाद में दूसरा पार्ट आता है लोक सेवा का विकास। अब ये लोक सेवा का विकास कैसे हुआ है ब्रिटेन के अंतर्गत, ध्यान दें। ग्राहम वालास से स्पष्ट हो जाएगी बात, विद्वान है ग्राहम वालास कह रहे हैं कि यह इंग्लैंड की 19वीं सदी की एक महान खोज है। मतलब 19वीं सदी में जो है लोक सेवा की खोज हो गई थी। कैसे, क्रमबद्ध रूप में समझें। वास्तविक रूप में प्रशासन में, प्रशासन में सुधार के लिए ट्रेवेलियन व नॉर्थकॉट समिति गठित की गई। इस समिति ने 1855 में लोक सेवा आयोग की स्थापना की। मतलब ट्रेवेलियन व नॉर्थकॉट समिति ने अपना सुझाव दिया कि भाई एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाए। इसके सुझाव के आधार पर अठारह में लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई सबसे पहले वहाँ। कब? अठारह में नोट कीजिएगा। एक प्रकार से इसका श्री गणेश हो रहा है। उसके बाद में 1870 में फिर विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता की पद्धति को अपनाया गया। कब? 1870 में। हम्म, जैसे हमारे यहाँ पर भारत में जो कंपटीशन होते हैं, विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाएँ होती हैं, तो ब्रिटेन में इसकी जो स्थापना की गई कब की गई? 1870 में। मैंने यहाँ लिखा 1870 में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता की पद्धति को अपनाया गया। देखिएगा, ध्यान दें, क्रमबद्ध रूप में बढ़ेंगे हम आगे। उसके बाद में 1917 में साक्षात्कार की इंटरव्यू, साक्षात्कार की प्रणाली को अपनाया गया। कब? 1917 में। ये कंपटीशन की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इसके बाद में प्रथम विश्व युद्ध के बाद, मैंने यहाँ लिखा है 1914 18 के बाद, मतलब प्रथम विश्व युद्ध के बाद <clears throat> व्हीटले परिषद की समिति को लोक सेवा पुनर्गठन का कार्य सौंपा गया। मतलब लोक सेवा पुनर्गठन के लिए व्हीटले परिषद की समिति नियुक्त की गई और इसको लोक सेवा पुनर्गठन का कार्य सौंपा गया। इसके बाद में 1921 में इस परिषद ने जो सुझाव दिए उसके आधार पर 1921 में लोक सेवा को चार वर्गों में बांटा गया। ध्यान दें, किसके आधार पर? जो व्हीटले परिषद की समिति ने सुझाव दिए थे उस सुझाव के आधार पर 1921 में, नोट कीजिएगा, आप 17 तक आ गए हम, 1921 में लोक सेवा को चार वर्गों में बांटा गया। बहुत महत्वपूर्ण बात है ये। लोक सेवा के चार वर्ग कौन कौन से हैं? नंबर एक प्रशासनिक वर्ग, नोट कीजिएगा, दूसरा कार्यकारी वर्ग, तीसरा लिपिक वर्ग और चौथा सहायक लिपिक वर्ग। इन चार वर्गों में लोक सेवा को बांटा गया। कब? 1921 में। अच्छा, इसके बाद में आगे बढ़े, फिर क्या होता है? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में, मैंने यहाँ लिखा है सेकंड विश्व युद्ध, मतलब दूसरे विश्व युद्ध के बाद में उन्नीस सौ तिरपन में प्रिस्ले आयोग की स्थापना की गई। किसकी? प्रिस्ले आयोग की स्थापना की गई और इस आयोग ने लोक सेवा में सुधार के लिए कुछ सुझाव दिए। क्या दिए? जैसे सप्ताह में पांच कार्य दिवस होने चाहिए। ध्यान दें, सप्ताह में पांच कार्य दिवस होने चाहिए। लोक सेवा के जो सदस्य हैं उनका वेतन में वृद्धि की जानी चाहिए, हैं, उनको भत्ते इत्यादि सुविधाएं दी जानी चाहिए। ये सुझाव प्रिस्ले आयोग के द्वारा दिया गया। ठीक है, अब इसके बाद में फिर क्या होता है, 1966 में फुलटन समिति की स्थापना की गई। नोट कीजिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। ये 1966 में ब्रिटेन क्या गया, फुलटन समिति की स्थापना की गई और इस समिति ने लोक सेवा में सुधार के लिए कुछ सुझाव दिए। कब? 1966 में फुलटन समिति ने लोक सेवा में सुधार के लिए कुछ सुझाव दिए, जिसमें विशेषकर पांच सुझाव हैं। क्या सुझाव दिए इसने फुलटन समिति ने, ये बहुत महत्वपूर्ण बात, इसको समझना है। नंबर एक, लोक सेवा विभाग की स्थापना का सुझाव। मतलब फुलटन समिति ने कहा कि भी एक अलग से लोक सेवा विभाग की स्थापना की जानी चाहिए, जो कि वास्तविक रूप में लोक सेवकों को जो वेतन भत्ते इत्यादि दिए जाते हैं उनके बारे में जो है देखरेख करे। दूसरा है प्रचलित लोक सेवा वर्गों को समाप्त। फुलटन समिति का जो दूसरा सुझाव था वो ये था कि जो प्रचलित लोक सेवा के वर्ग हैं उनको समाप्त कर दिया जाए। जैसे कि यहाँ वास्तविक रूप में 1921 में जो है लोक सेवा को चार वर्गों में बांटा गया था, तो इन चार वर्गों को जो है समाप्त करने का सुझाव दिया किसने, फुलटन समिति ने। समझ गए नहीं, चार वर्गों को समाप्त करने की बात की है। इसके बाद में तीसरा सुझाव है लोक सेवा कॉलेज की स्थापना की जाए। लोक सेवा कॉलेज की स्थापना की जाए जो कि लोक सेवकों को प्रशिक्षण दे। समझ रहे हैं। चौथा सुझाव दिया विभिन्न विभागों के बीच लोक सेवकों का आदान प्रदान बढ़ाएं। मतलब फुलटन समिति का जो चौथा सुझाव हुआ है कि विभिन्न विभागों के बीच जो लोक सेवक हैं उनका आदान प्रदान किया जाए और यही व्यवस्था सार्वजनिक और निजी इन दोनों क्षेत्रों में भी की जानी चाहिए, ये सुझाव दिया। और पांचवा सुझाव दिया इसने फुलटन समिति ने कि नीति निर्माण के पदों पर विशेषज्ञों को अधिक अवसर मिलने चाहिए। मतलब नीति निर्माण से संबंधित जो पद हैं उनमें विशेषकर ऐसी व्यवस्था की जानी चाहिए कि जो विशेषज्ञ हैं उनको अवसर प्राप्त हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा विशेषज्ञ व्यक्तियों की भर्ती हो सके। फुलटन समिति ने ये सुझाव दिए और इन सुझावों को वास्तविक रूप में सरकार ने मान लिया। मैंने यहाँ नोट किया है कि सरकार ने इन सिफारिशों को लागू कर दिया। मतलब ये सब सिफारिशें फुलटन समिति की जो सुझाव हैं इन सभी सुझावों को जो है सरकार ने लागू कर दिया। मैंने यहाँ लिखा है सरकार ने इन सिफारिशों को लागू कर दिया। ठीक है, ये जो सुझाव दिए थे फुलटन समिति ने, इन सब सुझावों को स्वीकार कर लिया सरकार ने। जैसे मैंने लिखा है, जैसे उन्नीस सौ अड़सठ में पृथक लोक सेवा विभाग की स्थापना कर दी गई है, है ना। ये पहला जो सुझाव दिया गया है, है, इसको स्वीकार कर लिया सरकार ने, मतलब सभी को स्वीकार किया है सरकार ने। तो उन्नीस सौ अड़सठ में क्या कर दिया, ब्रिटेन में पृथक लोक सेवा विभाग की स्थापना कर दी गई है और 1970 में लोक सेवा महाविद्यालय की भी स्थापना कर दी गई है। बाकी अन्य तीन सुझावों को भी सरकार ने स्वीकार कर लिया है। मैंने जो ये यहाँ पर उन्नीस सौ अड़सठ और सत्तर की बात नोट की इसलिए की है कि कंपटीशन में पूछ लिए जाते हैं। ब्रिटेन में उन्नीस सौ अड़सठ में पृथक लोक सेवा विभाग की स्थापना की गई है और उन्नीस सौ सत्तर में लोक सेवा महाविद्यालय की स्थापना की गई है, जिसमें कि लोक सेवकों को जो है प्रशिक्षण दिया जाता है। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ गए होंगे। यस। इसके बाद में तीसरा इसका जो पार्ट है, भाग है, वह है लोक सेवा का वर्गीकरण। ध्यान दें, क्या? लोक सेवकों का वर्गीकरण। मैंने तीन बातें ली है ना यहाँ, इसका अर्थ, विकास और वर्गीकरण, तो तीसरा हो गया लोक सेवकों का वर्गीकरण। अब ध्यान दें वर्गीकरण, हालांकि उन्नीस सौ इक्कीस में लोक सेवा को चार वर्गों में बांटा गया, फिर फुलटन समिति ने सुझाव दिया, सुझाव दिया कि भाई जो प्रचलित लोक सेवा के वर्ग है उनको समाप्त कर दिया जाए, तो समाप्त किया गया, सरकार ने स्वीकार किया। परंतु वर्तमान समय में इसका क्या वर्गीकरण है ये देखना है। भाई उन्नीस सौ इक्कीस में तो लोक सेवा को चार वर्गों में बांट दिया गया, समझ रहे हैं, लेकिन वर्तमान समय में स्थिति क्या है इसको समझें। वास्तविक रूप में फुलटन समिति के आधार पर, मतलब फुलटन समिति ने उन्नीस सौ छियासठ में जो ये पांच सुझाव दिए गए हैं, ठीक है, इन सुझावों के आधार पर मैंने लिखा है फुलटन समिति के सुझाव के आधार पर, क्या फुलटन समिति के आधार, मतलब फुलटन समिति ने जो ये पांच सुझाव दिए, फुलटन समिति के सुझाव के आधार पर उन्नीस सौ इकहत्तर में, अब नोट कीजिएगा, उन्नीस सौ इकहत्तर में लोक सेवकों का पुनः वर्गीकरण किया गया। उन्नीस सौ इकहत्तर में अब पुनः वर्गीकरण कर दिया गया। उन्नीस सौ इक्कीस में तो चार वर्ग थे इसके, हाँ, लोक जो सेवा है, लोक सेवा के चार वर्ग हैं उन्नीस सौ इक्कीस में, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में फिर इसका पुनः वर्गीकरण कर दिया गया। किसके आधार पर? फुलटन समिति के सुझाव के आधार पर। समझ रहे हैं ना? अब क्या किया गया ये ध्यान दें। अब एक वर्ग सामान्य प्रशासनिक वर्ग है बस, मतलब ये चार वर्ग अब नहीं है, अब सभी प्रकार के जो लोक सेवक हैं उनका एक ही वर्ग, चार वर्ग नहीं है, एक ही वर्ग है और उस वर्ग को नाम दिया गया, मैंने यहां लिखा है अब एक वर्ग सामान्य प्रशासनिक वर्ग है, बस एक वर्ग है इस समय। मतलब उन्नीस सौ इकहत्तर में जो लोक सेवकों का पुनः वर्गीकरण किया गया, इसमें लोक सेवा के जो चार प्रकार थे, जो चार वर्ग थे, इनको समाप्त कर दिया गया है और उन्नीस सौ इकहत्तर में केवल एक ही वर्ग है लोक सेवा का, जिसका नाम क्या है? सामान्य प्रशासनिक वर्ग। नोट कीजिएगा, क्या नाम है? सामान्य प्रशासनिक वर्ग। अच्छा, और और पुनः इन्हें दस उपश्रेणियों में विभाजित किया गया। मतलब एक सामान्य प्रशासनिक वर्ग स्वीकार कर लिया, ये चार वर्ग समाप्त कर दिए गए, एक वर्ग मान लिया बस उन्नीस सौ इकहत्तर में। नाम क्या रखा? सामान्य प्रशासनिक वर्ग। और इस सामान्य प्रशासनिक वर्ग को पुनः दस उपश्रेणियों में विभाजित कर दिया गया। फिर समझें, 1921 में लोक सेवा के चार वर्ग हैं, प्रशासनिक, कार्यकारी, लिपिक और सहायक लिपिक वर्ग। अच्छा, अब उन्नीस सौ छियासठ में जो फुलटन समिति ने सुझाव दिया कि भाई प्रचलित जो लोक सेवा वर्ग है इनको समाप्त कर दिया जाए, तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इसका पुनः वर्गीकरण कर दिया गया। और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो वर्गीकरण किया गया इसमें केवल एक वर्ग ही स्वीकार किया गया, जिसका क्या नाम रखा गया? सामान्य प्रशासनिक वर्ग, इसमें सारे लोक सेवक आ जाते हैं। परंतु इस सामान्य प्रशासनिक वर्ग के साथ में पुनः इन्हें दस उपश्रेणियों में विभाजित कर दिया गया। अब ये दस उपश्रेणियाँ हैं, आपके सामने नाम है, मैं बोल रहा हूँ, यहाँ नोट कीजिएगा। नंबर एक वरिष्ठ नीति व प्रबंध ग्रुप, दूसरा है सहायक सचिव, तीसरा है वरिष्ठ प्रधान, चौथा है प्रधान, पांचवा है वरिष्ठ कार्यकारी अधिकारी, हैं, छठा है उच्च कार्यकारी अधिकारी, सातवां है कार्यकारी अधिकारी, आठवां है उच्च लिपिक अधिकारी, नौवां है लिपिक अधिकारी और दसवां है लिपिक सहायक। तो वर्तमान समय में ब्रिटेन में जो लोक सेवकों का वर्गीकरण है ये आपके सामने है। वर्तमान समय में मतलब उन्नीस सौ इकहत्तर में लोक सेवकों का पुनः वर्गीकरण कर दिया गया 1921 के बाद में। तो आशा करता हूं मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, आप ब्रिटिश लोक सेवा, लोक सेवकों का अर्थ, इसका विकास कैसे हुआ और इसका क्या वर्गीकरण है, ये तीन बातें मैंने समझा दी हैं। मुझे पूरा विश्वास है तीनों बातें आप ठीक से समझ गए होंगे। Thank you very much. Thank you.